Hello dear students, welcome to Nidhi Science Academy. Today we will study Unit 1 of class 11, Diversity in the Living World. Okay, तो जो Biology जो है लाइफ फॉर्म्स के लिविंग प्रोसेसेस में, तो लिविंग वर्ल्ड में हम देखते हैं अमेजिंग डाइवर्सिटी, अलग अलग तरह के बहुत तरह के आप देखते हो क्रिएचर्स होते हैं, बहुत तरह के ऑर्गेनिज्म होते हैं। और जो अर्ली मैन था, है ना, जो आदि मानव था, उसने इस बहुत अच्छे से डिफरेंस पता लगाया कि इनएनिमेट मैटर में और लिविंग ऑर्गेनिज्म में क्या डिफरेंस है। इनएनिमेट मतलब जैसे हवा है, समुद्र है, आग है, और एनिमल और प्लांट्स, इनमें क्या रिलेशन है। कॉमन फीचर क्या है इनएनिमेट और एनिमेट ऑब्जेक्ट्स में? Sense of fear, okay, sense of awe. तो डिस्क्रिप्शन होता है लिविंग ऑर्गेनिज्म का, इंक्लूड करता है ह्यूमन बींग्स का जो है, बहुत बाद में बिगन हुआ ह्यूमन हिस्ट्री। तो सोसाइटी जो है एंथ्रोपोसेंट्रिक व्यू जो था Biology का था, लिमिटेड प्रोग्रेस थी बायोलॉजिकल नॉलेज में। एंथ्रोपोसेंट्रिक मीन्स अच्छा फिजिकल ग्रोथ होती है, फिजिकली कैसे ग्रो करता है इंसान, बस इतना ही पता था। इंटरनल बॉडी पार्ट्स या इतना डिटेल में नहीं पता था जितना कि अब हमारा साइंटिफिकली हम लोग डेवलप्ड है। तो सिस्टमेटिक और मॉन्यूमेंटल डिस्क्रिप्शन ऑफ लाइफ हुआ और नेसेसिटी के बाहर डिटेल सिस्टम हुआ आइडेंटिफिकेशन के, फिर नॉमेनक्लेचर और क्लासिफिकेशन हुआ। इतने तरह के लिविंग ऑर्गेनिज्म थे उनको डिस्क्राइब करने के लिए। तो बिगेस्ट स्पिन ऑफ क्या हुआ स्टडीज़ का, रिकॉग्निशन होना एक सिमिलरिटीज़ का ऑर्गेनिज्म के बीच में, हॉरिजेंटली भी और वर्टिकली भी उनकी स्टडी करना। तो जित आज आज की दुनिया में क्या है, सब लिविंग ऑर्गेनिज्म रिलेटेड है एक दूसरे से, और सब ऑर्गेनिज्म अर्थ पे रहते हैं, और अब और कल्चरल हो गए हैं, हम्बल्ड हो गए हैं मैन, कल्चरल मूवमेंट आया, कंजर्वेशन हुआ, बायोडाइवर्सिटी हुई, अलग अलग है, कैसे फॉरेस्ट को हमें बचाना है, कैसे एनिमल्स को बचाना है, क्या रिलेशन है प्लांट्स और एनिमल्स का और ह्यूमन बींग्स का, तो बहुत क्लियर है। तो जो जो चैप्टर्स पढ़ेंगे हम इस यूनिट में, इसमें आप डिस्क्रिप्शन मिलेगा हमें, क्लासिफिकेशन मिलेगा प्लांट्स का, एनिमल्स का, और एक टेक्सोनॉमिकली उसका क्लासिफिकेशन मिलेगा, जिससे कि क्लियर होगा, हैफिजर्ड वे में नहीं होगा, कि कंफ्यूज वे में नहीं होगा। तो कैम्पटन तो जो थे वो 5 जुलाई 1904 में बॉर्न हुए थे। जर्मनी अर्नस्ट मेयर जो थे हार्वर्ड यूनिवर्सिटी इवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट थे, जिनको डार्विन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Darwin of twentieth century.
तो सौ साइंटिस्टों में से एक थे वो, सौ जो ग्रेटेस्ट साइंटिस्ट जो माने गए दुनिया के। उन्होंने हार्वर्ड फैकल्टी आर्ट्स और ज्वाइन की थी 1953 में और 75 में रिटायर्ड हो गए थे। और उनको टाइटल मिला था Alexander Agassiz professor of zoology emeritus. Throughout 80 year के अपने कैरियर में उन्होंने ऑर्निथोलॉजी पे रिसर्च किया, टैक्सोनॉमी पे रिसर्च किया, जू की जियोग्राफी कैसे हुई, इवोल्यूशन कैसे हुआ ह्यूमन बींग्स का, एनिमल्स का, है ना, सिस्टमेटिक्स कैसे उसके करें, उसकी हिस्ट्री क्या थी, फिलोसॉफी क्या थी, पुरानी Biology क्या थी। और सिंगल हैंडेडली उन्होंने ओरिजिन ऑफ स्पीशीज़ डाइवर्सिटी को डिस्कवर किया और एक सेंट्रल क्वेश्चन ऑफ Biology जो कि सेंट्रल क्वेश्चन है Biology का आज भी, और उसने कर, उन्होंने करंटली एक्सेप्ट किया डेफिनेशन ऑफ बायोलॉजिकल स्पीशीज़ की जो हम डेफिनेशन पढ़ते हैं उन्हीं की दी हुई है। और उन्हें तीन प्राइजेस मिले, triple crown of biology, Bellazon prize 1983 में, फिर इंटरनेशनल प्राइज फॉर Biology 1994 में और क्रैफोर्ड प्राइज 1999। मेयर डाइड हो गए थे एट द एज ऑफ 100, 100 साल की उम्र में वो एक्सपायर हुए 2004 में। ओके, तो इस तरह से उन्होंने इस पे बहुत रिसर्च किया कि किस तरह से सिस्टमेटिकली स्पीशीज़ को अलग-अलग किया जाए और उनको बांटा जाए अलग-अलग चीज़ों में, जूलॉजिकली और फिजियोलॉजिकली उनका जो डेवलपमेंट है उस, उस तरह से सब स्पीशीज़ को अलग-अलग उसमें बांटा जाए, ये उन्होंने डिस्कवर किया। अब इसमें हम चैप्टर पढ़ेंगे, इसके अंदर फर्स्ट यूनिट का फर्स्ट चैप्टर है लिविंग वर्ल्ड। और चैप्टर है हमारा जैसे biological classification, plant kingdom, animal kingdom, जो जो रिसर्चर्स जो इस हिसाब से उस हिसाब से और साथ साथ जो अभी तक हो रही हैं उसको कंसर्न करते हो। तो पहला चैप्टर है द लिविंग वर्ल्ड। तो लिविंग वर्ल्ड कैसा है? बहुत सुंदर है, अमेजिंग है, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हैबिटेट्स हैं यहाँ पे हम देखते हैं, है ना। पहाड़ हैं, ठंडे पहाड़ भी हैं, बर्फ़ वाले भी, फॉरेस्ट हैं घने, ओशंस हैं, फ्रेश वाटर झीलें हैं, डेजर्ट्स हैं, रेगिस्तान है, हॉट स्प्रिंग्स भी हैं ना, गर्म पानी जहाँ पे आता है। तो स्पीचलेस है जो हमारा लिविंग वर्ल्ड है। और ब्यूटी है, जो हॉर्स दौड़ रहा है, है ना, गैलेपिंग हॉर्स है, बर्ड्स एक जगह से दूसरी जगह जा रही हैं, ओके, फ्लावर्स है वैली के अंदर, शार्क है समुद्र के अंदर। और तो डीप सेंस ऑफ वंडर है कि इतने सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म हमारी तरफ हैं। तो इकोलॉजिकल कॉन्फ्लिक्ट है और कोऑपरेशन होता है पॉपुलेशन में, या पॉपुलेशन में, कम्युनिटी में, कि even the molecular traffic inside a cell make us deeply reflect on what indeed is life. ये सब तो हम, हम भी देखते हैं, अरे वाह क्या ज़िंदगी, कितने तरह के स्पीशीज़ हैं। और जब अपनी तरफ देखते हैं तो भी हम सोचते हैं हमारे सेल के अंदर ऐसा क्या है कि हम किस चीज़ से बने हैं, what life क्या है। तो दो इम्प्लिसिट क्वेश्चन आते हैं, पहला आता है टेक्निकल वन, दूसरा आता है and seeks answer to what living is as oppose to the non living, है ना। लिविंग क्या है और नॉन लिविंग क्या है। और फिलोसॉफिकली भी आता है कि पर्पस क्या है हमारे लाइफ का। फिलोसॉफिकली सब पूछते हैं जैसे अरे ज़िंदगी क्या है, कुछ समझ नहीं आता। और टेक्निकली हम देखते हैं भाई लिविंग और नॉन लिविंग में क्या फ़र्क है, फिजियोलॉजिकली, बायोलॉजिकली। तो एज अ साइंटिस्ट हम सेकंड क्वेश्चन का आंसर नहीं ढूंढेंगे, फिलोसॉफिकल नहीं ढूंढेंगे, हम खाली what is living में ढूंढेंगे, लिविंग क्या है। तो जब हम ट्राई करते हैं लिविंग को डिफाइन करते हैं तो हम कन्वेंशनली देखते हैं डिस्टिंक्टिव करेक्टरिस्टिक्स जो लिविंग ऑर्गेनिज्म को डिफ्रेंशिएट करते हैं, जैसे growth, reproduction, ability to sense environment और सूटेबल रिस्पॉन्स देना। ठीक है, जितने लिविंग ऑर्गेनिज्म होते हैं वो ग्रो करते हैं ना, वो फिजिकली जितनी हाइट है, वेट है, सब बढ़ता है, रिप्रोड्यूस करते हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म, ओके, उनके ऑफस्प्रिंग्स होते हैं ना। और एबिलिटी होती है एनवायरनमेंट कैसा है, ठंडा है, गर्म है, उसके हिसाब से अडेप्ट करते हैं। और रिस्पॉन्स भी होता है हमारे किसी फीचर, कोई भी, अ, वेदर में चेंजेस है उस हिसाब से हम अपने आप को अडेप्ट भी कर लेते हैं, रिस्पॉन्स भी होता है स्टिमुलस के लिए। तो कुछ और फीचर भी हैं, जैसे मेटाबॉलिज्म होता है हमारी बॉडी में, जिससे हमारी पूरी बॉडी चलती है। सेल्फ रेप्लिकेट हो सकते हैं, एक से दो बन जाते हैं ना, ना। तो माइक्रो ऑर्गेनिज्म में भी आप देखते हो एमीबा है, ओके। सेल्फ ऑर्गेनाइज होते हैं, इंटरेक्ट करते हैं, इमरजेंस, ये सब क्या है, ये भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के करेक्टरिस्टिक है। पर अब ये तो जनरल है, अगर हम बात करें लिविंग ऑर्गेनिज्म करेक्टरिस्टिक, प्रॉपर पहला करेक्टरिस्टिक है ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म ग्रो। जितने लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं वो, वो ग्रो करते हैं, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं वो ग्रो करते हैं, सबसे बड़ी बात। जैसे एक मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म है, वो कैसे ग्रो करता है, वो सेल डिवीजन से ग्रो करता है। प्लांट्स जो हैं ग्रो करते हैं सेल डिवीजन से और कंटिन्यूसली ग्रो करते हैं पूरे लाइफ स्पैन में। एनिमल्स में खाली है ये, खाली एक सर्टेन एज तक देखी जाती है growth. Cell division certain tissue जो है उसको रिप्लेस करता है लॉस्ट सेल को, सेल डिवीजन जो है।
ठीक है, सेल डिवीजन से जो सेल लॉस्ट हो गए हैं वो दोबारा से बन जाता है। यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म कैसे ग्रो करता है? सेल डिवीजन से। ओके, तो हम इजीली विट्रो कल्चर जब हम करते हैं तो हम सिंपली काउंट करते हैं नंबर ऑफ सेल्स माइक्रोस्कोप में और हम देख लेते हैं कैसे सेल डिवीजन से सेल की ग्रोथ बढ़ती है। तो हायर एनिमल्स और प्लांट्स में क्या होता है, ग्रोथ और रिप्रोडक्शन म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट्स हैं। जैसे बॉडी मास इंक्रीज हुआ वो इंक्रीज इन ग्रोथ है। नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स भी ग्रो करते हैं अगर हम इंक्रीज इन बॉडी मास लें एक क्राइटेरिया तक, जैसे माउंटेन, सैंड माउंट्स ग्रो करते हैं, बाउल्डर्स, ये ग्रोथ करते हैं। This kind of growth exhibited by non living object is by accumulation हो गया मटेरियल का, ठीक है, तो पहाड़ बड़ा हो गया। तो लिविंग ऑर्गेनिज्म में ग्रोथ क्या होती है, इनसाइड से होती है, तो इसीलिए ग्रोथ को हम खाली लिविंग ऑर्गेनिज्म की प्रॉपर्टी नहीं ले सकते। तो हमने जब ग्रोथ को लिया तो कंडीशंस देखनी पड़ेगी, उनको एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि करेक्टरिस्टिक लिविंग सिस्टम का है कि नहीं। अगर पर एक डेड ऑर्गेनिज्म है वो ग्रो नहीं कर सकता। और खाली बॉडी माउस को देखोगे तो आप देखोगे जो सैंड है, माउंटेन है, वो भी ग्रोथ उनकी हो जाती है एक्यूमुलेशन होने से। मिट्टी एक्यूमुलेट होगी तो रेत का पहाड़ बड़ा हो गया, टीला बड़ा हो गया, सैंड बड़ा हो गया, है ना, माउंटेन बड़ा हो गया। तो खाली बॉडी मास को हम नहीं कह सकते। अब रिप्रोडक्शन जो है वो करेक्टरिस्टिक है लिविंग ऑर्गेनिज्म का। मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में क्या होता है, रिप्रोडक्शन जो है प्रोडक्शन होता है प्रोजेनी का, जो कि नेक्स्ट जो जनरेशन होती है मोर और लेस अपने पेरेंट्स जैसे दिखते हैं। जैसे हम भी अब मोर और लेस अपने पेरेंट्स जैसे दिखते हैं, ठीक है, एनिमल्स भी मोर और लेस अपने पेरेंट्स जैसे दिखते हैं। तो ऑर्गेनिज्म तो इनवेरेबली इम्प्लिसिटी हम इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की बात कर रहे हैं, क्लियर, जिसमें स्पर्म और ओवम यूनाइट होकर जाइगोट बनाते हैं। अब ऑर्गेनिज्म एसेक्सुअली भी ग्रोथ करते हैं, जैसे फंगाई, और spread easily due to million of asexual spores. जब उसको फेवरेबल कंडीशंस मिलती है, ये पढ़ा होगा आपने फंगस में, तो वो स्पोर्स वापस ग्रो हो जाते हैं। लोअर ऑर्गेनिज्म जैसे यीस्ट और हाइड्रा में बडिंग से होता है, यीस्ट और हाइड्रा में बडिंग से होता है, और फंगाई में मिलियन ऑफ स्पोर्स बन जाते हैं। फिर प्लेनेरिया है और इसमें फ्रेगमेंटेशन होता है प्लेनेरिया में, क्लियर। तो क्या होता है, रीजनरेट हो जाता है, जो बॉडी, जो बॉडी का पार्ट लूज हुआ वो दोबारा उसकी जगह दूसरा पार्ट आ गया, तो ये जो है फ्रेगमेंटेशन हो जाता है इसमें।
ठीक है, इसमें हमने किसको देखा था? बॉडी मास का स्पेशली हमने बताया कि दोनों का करेक्टर है। ठीक है, इसमें दोनों आएँगे production, sexual as well as asexual. Clear. और ये जो आ गया सेक्सुअल रिप्रोडक्शन ऑर्गेनिज्म मल्टीसेलुलर, ये सेक्सुअल में आ गया। बडिंग फंगाई का आ गया, बडिंग फ्रेगमेंटेशन। क्लियर। तो फंगाई में फिलामेंटस एल्गी होते हैं, फिलामेंटस एल्गी होते हैं, फिलामेंट होता है, और प्रोटोनिमा के मॉसेज होते हैं जो मल्टीप्लाई होते हैं फ्रेगमेंटेशन से। तो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में देखते हैं बैक्टीरिया यूनिसेलुलर एल्गी ऑर्गेनिज्म में तो रिप्रोडक्शन जो है वो एक तरह से ग्रोथ के सिनोनिमस है। किसमें? एमीबा में ग्रोथ भी हो रही है और रिप्रोडक्शन भी हो रहा है। इंक्रीज हो जाता है नंबर ऑफ सेल में। हमने डिफाइन किया था ना ग्रोथ को कि increase in number of cell, तो हम सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म है तो ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन के सिनोनिमस हो जाते हैं, इंक्रीज भी होते हैं साथ में इंक्रीज इन नंबर भी हो जाते हैं, और सेपरेट, और जब ये एमीबा में एक और एमीबा उसमें से निकल जाता है तो इनका रिप्रोडक्शन भी हो जाता है, सिनोनिम हो जाता है रिप्रोडक्शन और ग्रोथ। तो कुछ ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जो रिप्रोड्यूस ही नहीं होते, जैसे म्यूल्स हैं, स्टराइल है, वर्कर बीज हैं, इनफर्टाइल ह्यूमन कप्स हैं, ये जो हैं दे डू नॉट रिप्रोड्यूस। तो रिप्रोडक्शन को सारे ऑर्गेनिज्म का हम करेक्टरिस्टिक नहीं मान सकते। Okay, they do not reproduce. जैसे mule, sterile, worker bee, infertile human couples. तो रिप्रोडक्शन को ऑल इंक्लूसिव डेफिनेटिंग करेक्टरिस्टिक है लिविंग ऑर्गेनिज्म का। तो कोई भी नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट जो है, हम कह सकते हैं कि नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट कोई भी रिप्रोड्यूस या रेप्लिकेट नहीं हो सकता, ये बात सही है, पर ये नहीं कह सकते कि सभी का ही करेक्टरिस्टिक है, किसी में ग्रोथ एंड रिप्रोडक्शन सिनोनिमस है। ओके, ये देखो increase in number of cell तो डिपेंड करता है, तो ये यूनिसेल्यूलर है, यूनिसेल्यूलर में ये सिनोनिमस, सिनोनिम। फिर तीसरा करेक्टरिस्टिक क्या है? मेटाबॉलिज्म का। तो लिविंग ऑर्गेनिज्म क्या होता है? केमिकल्स के बने होते हैं, ये केमिकल्स स्मॉल और बिग होते हैं और इनके वेरियस क्लासेस, साइज, फंक्शन होते हैं और ये कॉन्स्टेंटली ये बनते हैं और चेंज होते हैं दूसरे बायोमोलिक्यूल्स में। ये जो कन्वर्जन है केमिकल रिएक्शन के, Okay, constantly being made and change into some other biomolecules. जितने लिविंग ऑर्गेनिज्म है केमिकल्स के बने हुए हैं, स्मॉल और बिग, और वेरियस क्लासेस, साइजेस और फंक्शंस के हैं, और ये चेंज होते रहते हैं दूसरे बायोमोलिक्यूल में। तो इस कन्वर्जन को केमिकल रिएक्शन कहते हैं या मेटाबॉलिक रिएक्शन कहते हैं। तो thousands of metabolic reaction occurs होते हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर। ठीक है, जो केमिकल चेंजेस हैं ये मेटाबॉलिक रिएक्शंस हैं, यूनिसेल्यूलर हो चाहे मल्टी सेल्यूलर हो। All plants, animal and fungi, microbes में मेटाबॉलिज्म होता है। तो जितने केमिकल रिएक्शन होते हैं वो हमारी बॉडी में, वो सब क्या है, मेटाबॉलिज्म है। ठीक है, नो नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म में कोई मेटाबॉलिज्म नहीं होता है, इट इज ट्रू। तो मेटाबॉलिक रिएक्शन को आउटसाइड द बॉडी भी दिखा सकते हैं हम सेल फ्री सिस्टम में, है ना। जैसे टेस्ट ट्यूब में हम कोई मेटाबॉलिक रिएक्शन दिया सकते हैं, वो ना लिविंग है ना नॉन लिविंग है। जबकि मेटाबॉलिज्म किसका फीचर है, लिविंग ऑर्गेनिज्म का फीचर है। Isolated metabolic reaction in vitro are not living things, but surely they are living reactions. Okay, तो सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन जो होती है, जैसे आप, अ, देखते हो आजकल जो आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन होता है, उसमें टेस्ट ट्यूब में स्पर्म और ओवम जो है उसको यूनाइट कराते हैं, तो वो एक मेटाबॉलिक रिएक्शन है, उसमें जाइगोट डेवलप होता है, पर वो पूरी तरह से मेटाबॉलिज्म उसमें नहीं होता है। क्लियर? तो सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन जो बॉडी की है वो क्या है, अब हम isolated metabolic reaction are not living things, but surely उसको हम लिविंग रिएक्शंस बोल सकते हैं, लिविंग थिंग नहीं बोल सकते कि हम प्रॉपरली पूरा ही उसमें डेवलप नहीं होगा वो। Cellular organisation of the body जो है वो डिफाइनिंग फीचर है लाइफ फॉर्म्स का, जो सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन होती है। क्लियर? तो ऑब्वियसली जो, अ, टेक्निकल कॉम्प्लिकेटेड फीचर है लिविंग ऑर्गेनिज्म का, वो है ability to sense their surrounding और एनवायरनमेंट। कोई स्टिमुलस है उसमें रिएक्ट करना उसके सराउंडिंग से, जैसे फिजिकली चाहे केमिकली या बायोलॉजिकली। हम अपने एनवायरनमेंट को जानते हैं, जैसे एक्स-, जैसे प्लांट भी रिस्पॉन्ड करते हैं लाइट को, है ना, धूप की तरफ फूल, जो सूरजमुखी का फूल है धूप की तरफ खिलता है। लाइट और वाटर टेम्परेचर पे ग्रोथ आपको पता है प्लांट्स की डिपेंड करती है, पॉल्यूटेंट्स पे डिपेंड करती है। ऐसे प्रोकैरियोट्स से लेके यूकैरियोट्स है ना, वो भी सेंस करते हैं, है ना। प्रोकैरियोट में वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं होता, यूकैरियोट्स में वेल डिफाइंड न्यूक्लियस होता है, ये भी इन्वायरमेंट में रिएक्ट करते हैं। फोटो पीरियड इफेक्ट करता है, कितने टाइम तक लाइट रही है उसके रिप्रोडक्शन पे, सीजनल ब्रीडर में, प्लांट्स में भी और एनिमल्स में भी।
तो all organism handle chemical entering their bodies, all organism therefore are aware of pollutants पे भी डिपेंड करते हैं सराउंडिंग में। तो हम ये नहीं कह सकते खाली ह्यूमन बीइंग ही खाली अवेयर है और है सेल्फ कॉन्शियसनेस। तो इसीलिए डिफाइनिंग फीचर किसका हो गया? Property of living organism, plants का भी, एनिमल्स का भी और ह्यूमन बींग्स का। तो जब हम ह्यूमन बींग्स पे आते हैं, हम देखते हैं बहुत डिफ़िकल्ट है लिविंग स्टेट को डिफाइन करना। हम पेशेंट्स को ऑब्जर्व करते हैं, कॉमा में है, वर्चुअली सपोर्टेड है मशीन के, हार्ट और लंग्स रिप्लेस कर दिए गए हैं, पेशेंट जो है ब्रेन डेड है, हैज़ नो सेल्फ कॉन्शियसनेस, और वो कभी नॉर्मल भी नहीं आ पाएगा लाइफ का। वो लिविंग है कि नॉन लिविंग है? वैसे तो वो लिविंग है पर उसका ब्रेन डेड है, पर उसका हार्ट वर्क कर रहा है। तो हायर क्लासेस में आप और उसका डिटेल में पढ़ेंगे अंडरलाइंग इंटरेक्शन के कारण। जैसे प्रॉपर्टीज़ ऑफ टिश्यू हैं, वो कई बार कॉन्स्टिट्यूएंट सेल में नहीं प्रेजेंट होती, पर स्मॉल इंटरेक्शंस में कॉन्स्टिट्यूएंट सेल में नज़र आती हैं। जैसे प्रॉपर्टी ऑफ सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म है, वो मॉलिक्यूल कॉन्स्टिट्यूएंट्स में नहीं प्रेजेंट होती ऑर्गेनिज्म, पर इंटरेक्शन में वो मॉलिक्यूलर कंपाउंड्स में नज़र आती हैं ऑर्गेनेली। क्लियर? तो इंटरेक्शन जो है इमर्जेंट प्रॉपर्टीज़ बनाता है हायर लेवल ऑर्गेनाइजेशन में। Interaction result in emergent properties at higher level of organisation में प्रॉपर्टीज़ डेवलप करता है। तो फिनोमेना ट्रू है हायरार्की ऑफ ऑर्गेनाइजेशन की कॉम्प्लेक्सिटी हर लेवल पे। जैसे लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो है सेल्फ रेप्लिकेटिंग है, इवॉल्विंग है और सेल्फ रेगुलेटिंग इंटरेक्टिव सिस्टम है, जो कि कैपेबल है एक्सटर्नल स्टिमुलाई को रिस्पॉन्स करने में। सेल्फ रेप्लिकेट है, सेल्फ रिप्रोड्यूस हो सकते हैं, ग्रो कर सकते हैं, सेंस कर सकते हैं एनवायरनमेंट को, सेल्फ रेगुलेट कर सकते हैं। तो Biology क्या है? Story of life on earth is biology. Biology is the story of evolution of living organism on earth. All organism present, past and future are linked to one another by sharing of the common genetic material but to varying degrees. Clear? इसको याद करो। Biology क्या है? एक स्टोरी है लाइफ की अर्थ पे, ठीक है। ये स्टोरी है इवोल्यूशन की, लिविंग ऑर्गेनिज्म कैसे बने, सबसे पहले कैसे आए, फिर और कैसे डेवलप हुए, है ना। बीज से पौधा, पौधे से पेड़ कैसे बना, है ना। ह्यूमन बीइंग कैसे पूरा रिप्रोड्यूस हुआ, डेवलप हुआ, और कैसे इन्वायरमेंटल चेंजेस आए। तो क्या, तो और लिविंग ऑर्गेनिज्म का आज का टाइम, पहले का और बाद में क्या होगा, प्रेजेंट, पास्ट एंड फ्यूचर, वो एक दूसरे से लिंक हुआ हुआ है। कैसे लिंक हुआ है? क्योंकि कॉमन जेनेटिक मटेरियल शेयर करते हैं एक डिग्री तक, सब एक कॉमन जेनेटिक मटेरियल शेयर करते हैं।
क्लियर है ना? जैसे जी जेनेटिकली क्या है, जेनेटिकली जो जीन्स आपके परदादा में थे वो उनके बेटे में थे, फिर उनके बच्चों में थे, फिर उनके बच्चों में, तो ट्रांसफ़र हो रहा है ना। जीन्स कब से ट्रांसफ़र हो रहा है? जब से स्टार्ट हुआ है लिविंग वर्ल्ड। अब आते हैं डाइवर्सिटी इन लिविंग वर्ल्ड। अगर आप अपने आसपास देखोगे तो आप लार्ज वैरायटी देखोगे लिविंग ऑर्गेनिज्म में, चाहे पॉटेड प्लांट हो, इंसेक्ट्स हो, बर्ड्स हो, पेट्स हो या अदर एनिमल हो, चाहे प्लांट्स हो। ठीक है, तो आप देखते हो कई तरह के ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनिज्म है ना, कि बाहर आपने कीड़ा देखा, डॉगी देखी, उड़ती हुई चिड़िया देखी, फ्लावर पॉट में प्लांट देखा, गाय देखी, तो आपने वैरायटी ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म देखते हो अपनी आइज से। अब अपना इंक्रीज़ कर दोगे एरिया ऑब्जर्वेशन का, रेंज या वैरायटी ऑफ ऑर्गेनिज्म, तो आप और, और चीज़ें देखोगे और वैरायटी देखोगे लिविंग ऑर्गेनिज्म की। जैसे आप डेंस फॉरेस्ट में जाओगे तो आप ग्रेटर नंबर में देखोगे living organism, different kind of plant animal organism आप देखोगे जो रिप्रेजेंट करेंगे एक स्पीशीज़ को। Each different kind of plant animals organism आप देखते हो वो एक स्पीशीज़ को रिप्रेजेंट करता है। तो स्पीशीज़ क्या होता है? ये 1.7 टू 1.8 मिलियन है। जो भी आपने एक तरह के देखे एनिमल्स या बर्ड, वो एक टाइप के स्पीशीज़ के अंदर आते हैं। Okay, Each different kind of plant, animal, or organism that you see represent a species. The number of species that are known and described range from 1.7 to 1.8 million. इसको बोलते हैं बायोडाइवर्सिटी और the number and the type of organism कितने प्रेजेंट है अर्थ पे। ये हमें किससे पता इसी होती है बायोडाइवर्सिटी, कितने टाइप के ऑर्गेनिज्म कितने नंबर में और कितने टाइप के प्रेजेंट है, कितने तरह के हैं। तो हमें हमेशा याद रखना चाहिए, हमें नए एरियाज़ और पुराने एरियाज सब में हमें कंटिन्यूसली ऑर्गेनिज्म को फाइंड आउट करना है। जैसे हमने पहले भी स्टेटेड, स्टेट किया था कि मिलियन ऑफ प्लांट्स और एनिमल्स हैं वर्ल्ड में। प्लांट और एनिमल्स अपने खुद एरिया में है, लोकल नेम्स हैं उनके, और ये लोकल नेम्स वेरी करते हैं, चेंज हो जाते हैं प्लेस टू प्लेस में। इवन कंट्री में ही नेम चेंज हो जाते हैं ना। नॉर्थ में जिस पौधे को क्या कहते हैं, साउथ में कुछ अलग बोलते होंगे, है ना। या स्टेट वाइज भी बदल जाते हैं कि राजस्थान में इस पौधे को ये कहते हैं, दिल्ली में उसको उस पौधे को ये कहते हैं। पर आप रिकॉग्नाइज कर लोगे कन्फ्यूजन कि हाँ नाम दूसरा स्पीशीज सेम है। हम कब रिकॉग्नाइज कर लेंगे? जब हम पहचान पाएंगे।
तो हमें एक दूसरे से बात करनी पड़ेगी और हमें पता करना पड़ेगा हम किस ऑर्गेनिज्म की बात करेंगे, वो सेम ऑर्गेनिज्म है कि वो अलग स्पीशीज़ की बात कर रहे हैं। तो इसीलिए हम बहुत ज़रूरी है कि हम स्टैंडर्डाइज करें नेम लिविंग ऑर्गेनिज्म का, क्या इस ऑर्गेनिज्म को ये बुलाया जाएगा all over the world. Okay, तो एक कंट्री से दूसरी कंट्री वेरी करता है नाम। Particular organism name such that a particular organism is known by the same name all over the world, इस प्रोसेस को बोलते हैं nomenclature. To standardize the naming of living organism, उसको बोलते हैं नॉमेनक्लेचर। तो नॉमेनक्लेचर में नेमिंग का पॉसिबल होती है जब ऑर्गेनिज्म को ठीक से हम डिस्क्राइब करते हैं। कब पॉसिबल है ऑर्गेनिज्म डिस्क्राइब किया हमने करेक्टली और हमें पता होना चाहिए उसका क्या नाम है, उसको बोलते हैं आइडेंटिफिकेशन। क्या बोलते हैं उसको हम? ये पहला हो गया नॉमेनक्लेचर, दूसरा हो गया आइडेंटिफिकेशन। ओके, तो इस to facilitate the study number of scientist ने स्टेब्लिश किया है प्रोसीजर साइंटिफिक नेम बताने के लिए ईच ऑर्गेनिज्म का। तो जो कि सब बायोलॉजिस्ट को एक्सेप्टेबल था कि यहाँ सबका स्टडी करेंगे, सबका एक साइंटिफिक नेम देखेंगे। तो जो प्लांट्स के लिए साइंटिफिक नेम डेवलप हुए वो प्रिंसिपल्स पे बने हुए थे और क्राइटेरिया पे थे जो कि प्रोवाइड कराया गया international code for botanical nomenclature. किसने प्रोवाइड किया है? I C B N, international code of botanical nomenclature. तो अब आप कहोगे कि एनिमल्स को कैसे किया, तो उसके लिए टैक्सोनॉमिस्ट ने इवॉल्व किया international code of zoological nomenclature. International code of zoological nomenclature, ये क्या था? International code of botanical nomenclature, ये है international code of zoological nomenclature. तो साइंटिफिक नेम जो इंश्योर करता है वो उसमें खाली एक नेम होता है। जैसे हम डिस्क्रिप्शन करते हैं किसी ऑर्गेनिज्म का, जिससे कि हम इनेबल कर सकें कि जो भी पीपल है किसी भी पार्ट में वो एक ही टाइम पे आए। जो इनेबल है वो सॉरी उसका एक ही arrive at the same name.
कि हम किसी भी ऑर्गेनिज्म का नाम करें तो पीपल कैसे देखें, कैसी वर्ड में वो सेम नेम को बोलेंगे, हाँ इस ऑर्गेनिज्म का नाम ये है। जितने भी पीपल है वर्ल्ड की किसी भी कॉर्नर से उस स्पेसिफिक ऑर्गेनिज्म को उस नाम से बोलें। और उन्होंने ये किया कि जो ये नेम है वो किसी और ऑर्गेनिज्म के लिए नहीं यूज़ किया जाए, कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए कि दो ऑर्गेनिज्म का एक ही नाम रखे, एक ऑर्गेनिज्म का एक नाम रहेगा और ऑल ओवर द वर्ल्ड लोग उसी ऑर्गेनिज्म को उसी नाम से पहचानेंगे। तो बायोलॉजिस्ट ने फॉलो किया, यूनिवर्सली एक्सेप्टेड प्रिंसिपल फॉलो किया और साइंटिफिक नेम दिए नॉन ऑर्गेनिज्म को। तो ईच नेम के हमने कैसे किया, दो कंपोनेंट बनाए, generic name and specific epithet. ये जो सिस्टम है टू कंपोनेंट्स का, इसको बोलते हैं बायनोमियल नॉमेनक्लेचर। क्या बोलते हैं इसको? बायनोमियल नॉमेनक्लेचर। ये जो नेमिंग जो है ये कैरलस लिनेस ने दी थी, जो कि बायोलॉजिस्ट ने प्रैक्टिस की ऑल ओवर द वर्ल्ड। ये जो नेमिंग सिस्टम है इसके दो वर्ड का फॉर्मेट है, जिसको कि इसमें टू वर्ड फॉर्मेट यूज़ किया जो कि कन्वीनियंट है। इसमें दो नेम दिए हमने, एक होगा generic name and specific epithet. जैसे मैंगो का नाम ये बोल रहा है, मैंगो का एग्जांपल समझे, जैसे मैंगो है, प्रोवाइडिंग साइंटिफिक नेम बेटर, तो साइंटिफिक मैंगो का नेम है मैंगीफेरा इंडिका, तो बायोनोमियल नेम है। How it is binomial name in this name, Mangifera तो इसका जीनस है और इंडिका जो है उसका स्पीशीज है या स्पेसिफिक एपिथेट है ना। मैंगो का जैसे आपने नाम बोला, क्या है, कैसे नाम दिया गया, बॉटनिकल नेम हम पढ़ते हैं ना तो हम सोचते हैं ऐसा क्यों नाम है, मैंगीफेरा इंडिका। आगे आप लर्न करोगे बॉटनिकल नेम नीट की तैयारी में, तो कैसे मैंगीफेरा क्या है, ये जीनस है और इंडिका जो है वो स्पीशीज है, ये इसका बायनोमियल नेम है। क्लियर? या स्पेसिफिक एपिथेट भी बोल सकते हैं। तो ये जो इसका है, this is its binomial name of mango. Clear? तो अदर यूनिवर्सल रूल भी नॉमेनक्लेचर में, जैसे बायोलॉजिकल नेम है वो जनरली लैटिन में होते थे और इटैलिक्स में लिखते थे उनको।
तो Latinized is derived from Latin irrespective of their origin. Origin हो चाहे नहीं हो लैटिन का, पर बायोलॉजिकल नेम जनरली लैटिन से लाए गए और इटैलिक्स में लिखे गए, ठीक है। तो फर्स्ट वर्ड जो बायोलॉजिकल नेम का है वो रिप्रेजेंट करता है जीनस और दूसरा स्पेसिफिक एपिथेट, या इसको बोलेंगे आप स्पेसिफिक एपिथेट। जो दोनों वर्ड हैं बायोलॉजिकल नेम के, जब हाथ से लिखते हैं, बोथ द वर्ड्स जो होते हैं बायोलॉजिकल नेम पे जब हैंड रिटर्न होते हैं तो सेपरेटली अंडरलाइन करते हैं और प्रिंटेड होते हैं इटैलिक्स में, ये इंडिकेट करने के लिए कि वो लैटिन ओरिजिन के। क्लियर? तो first word denoting the genus वो कैपिटल लेटर से शुरू होता है, वाइल द स्पेसिफिक एपिथेट जो होता है वो स्मॉल लेटर से शुरू होता है। ये आप देख ही रहे हो, ये कैपिटल से शुरू हुआ और ये स्मॉल लेटर से शुरू होता है। और नेम ऑफ ऑथर जो है वो specific epithet at the end of the biological name के एंड में आता है, जैसे Mangifera indica Linn, it indicate species was first described by Linnaeus ना। तो ये क्या इंडिकेट करता है, इन जो होता है किसने डिस्क्राइब किया, जो ऑथर्स का जो नेम है वो। तो नियरली इम्पॉसिबल था सब लिविंग ऑर्गेनिज्म को समझना, तो सम मीन्स बनाए गए इसको पॉसिबल करने के लिए, इसको बोलते हैं क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन वो प्रोसेस है जिससे कि किसी को भी ग्रुप किया जाता है कन्वीनियंट कैटेगरीज में और ऑब्जर्वेबल करेक्टर में, जैसे प्लांट्स और एनिमल्स, डॉग्स, कैट्स और इंसेक्ट्स, इनको हम इजीली रिकॉग्नाइज करते हैं। तो जैसे ही हम टर्म यूज़ करते हैं, हम कुछ सर्टेन करेक्टर देखते हैं ऑर्गेनिज्म के उस ग्रुप में, जैसे डॉग, तो each one of us will see dogs and not cats. Now if we were think of Alsatians, Alsatians, we know that we are talking about. Similarly, suppose we are say to mammals, तो हमें पता लग गया हम एनिमल्स जिनके एक्सटर्नल ईयर होते हैं और बॉडी हेयर होते हैं उनका बात कर रहे हैं, है ना। अल्सेशियंस आपको पता है ना, अल्सेशियंस डॉग्स मतलब डॉग, अल्सेशियन मतलब जो ब्लैक कलर के बड़े डॉग होते हैं, अलग ब्रीड है उनकी। अब मैमल्स की अगर हम बात करें तो एनिमल्स की बात कर रहे हैं जिनके बाहर की तरफ कान होते हैं और बॉडी हेयर होते हैं। ऐसे ही प्लांट्स में हम बात कर रहे हैं वीट, तो हमारे दिमाग में वीट प्लांट आता है, नॉट राइस और अदर प्लांट्स। तो जैसे ये सब हैं dogs, cats, mammals, wheat, rice, plant, animals, ये कन्वीनियंट कैटेगरीज हैं। ओके, तो साइंटिफिक टर्म for these category is taxa. Scientific term जो की गई वो थी टैक्सा। ग्रुपिंग को हमने बोला क्लासिफिकेशन। तो इसको अलग करने के लिए साइंटिफिक टर्म दी गई, उसको बोला टैक्सा। जैसे taxa can indicate categories different levels, जैसे प्लांट्स टैक्सा का फॉर्म है, wheat is a taxa, animals, mammals, dogs are also taxa, but you know that dog is a mammals and mammals are animals, therefore animals, mammals and represent taxa at different level. एक अलग लेवल का अलग टैक्सा है। हमें ये पता है डॉग एंड मैमल्स है ना, कान जिनके बाहर की तरफ होता है, ईयर्स होते हैं, और मैमल्स एनिमल है ये भी पता है, और डॉग एक एनिमल है, पर टैक्सा एक डिफरेंट लेवल पे वो एक टैक्सा को रिप्रेजेंट करता है। क्लियर? तो उसकी करेक्टरिस्टिक पे सारे जो लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो क्लासीफाई किए गए डिफरेंट टैक्सा में। इस प्रोसेस ऑफ क्लासिफिकेशन को कहते हैं टैक्सोनॉमी। टैक्सोनॉमी एक्सटर्नल और internal structure, structure of cell, okay, external, internal structure, structure of cell, cell process जो है, okay, structure of cell, development process है, इकोलॉजिकल इंफॉर्मेशन है ऑर्गेनिज्म की, ये बहुत एसेंशियल है मॉडर्न टैक्सोनॉमिक स्टडी के लिए। ओके, जैसे एनिमल्स है तो बहुत सारे हो गए, मैमल्स खाली जिनके कान हैं और हेयर्स हैं वो, वो मैमल्स हो गए, और डॉग, डॉग दोनों कैटेगरी में आ रहा है, मैमल्स में भी और एनिमल्स में भी, पर मैमल्स और एनिमल्स अलग है तो अलग टैक्सोनॉमी होगी। तो उस हिसाब से इनका करेक्ट मॉडर्न टैक्सोनॉमिक स्टडी में करेक्टराइजेशन होगा, आइडेंटिफिकेशन, क्लासिफिकेशन और नॉमेनक्लेचर, ये प्रोसेसेस हैं are the base to taxonomy के बेस हैं जो हमने अब तक पढ़ रहे हैं, जिसके बारे में समझा रही हूँ कि हम आइडेंटिफाई करेंगे उनके करेक्टर्स, फिर क्लासीफाई करेंगे, फिर उनको नेम करेंगे, ये सब टैक्सोनॉमी के अंदर है। टैक्सोनॉमी कोई नई चीज़ नहीं है, ह्यूमन बीइंग ने हमेशा ही इंटरेस्ट किया more and more about various kind of organism पढ़ें हम, और जो उसके यूज़ आ सकते हैं वो भी हम इसमें से हम देख सकें, कुछ हमारे यूज़ आ सकते हैं एनिमल्स, है ना। जैसे सिल्क वॉर्म है, आप सोचो सिल्क के क्लोथ्स बनते हैं उससे, उसका यूज़ आया ना, हाँ, या शीप से हम लोगों को ऊन मिलती है, वूल से स्वेटर्स बनते हैं, तो अब या फूड के काम आते हैं कुछ।
तो ह्यूमन बीइंग को भी सोर्सेस चाहिए थे बेसिक नीड्स के लिए, जैसे फूड, क्लोथिंग और शेल्टर के लिए। तो यूज़ के हिसाब से बने वो ऑर्गेनिज्म। तो बहुत टाइम तक कोई इंटरेस्टेड नहीं था कितने ऑर्गेनिज्म है, इनकी कितनी डाइवर्सिटी है, क्या रिलेशनशिप है। आ, तो ह्यूमन बीइंग को इतना इंटरेस्ट नहीं रहा कि एक एक चीज़ को पढ़ा जाए। पर धीरे धीरे उसने इसको पढ़ा, उसको सिस्टमेटिक्स कहा गया। पर बहुत ज़्यादा नहीं, यूज़ के हिसाब से ही पता था, थोड़ा बहुत उनका डिफ्रेंशिएशन पता था। तो systematic derive from Latin word systema, इसमें सिस्टमेटिक अरेंजमेंट है ऑर्गेनिज्म का। लीनियस ने यूज़ किया था Systema Naturae as the title of his publication. तो सिस्टमेटिक्स जो है ये इंक्लूड करता है आइडेंटिफिकेशन, नॉमेनक्लेचर और क्लासिफिकेशन। तो इसमें इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप भी बताता है, इतना बस स्टडी किया था। पहले तो बहुत टाइम तक इंटरेस्टेड नहीं थे बहुत ज़्यादा डिफरेंट काइंड के ऑर्गेनिज्म को पढ़ने के लिए और रिलेशनशिप के पढ़ने के लिए। तो तब भी एक ब्रांच उन्होंने स्टडी जो किया था, जो यूज़ के हिसाब से, उसे सिस्टमेटिक्स कहा गया। ओके, जो इसका भी थोड़ा बहुत जितना स्टडी किया गया रिलेशनशिप और क्लासिफिकेशन, आइडेंटिफिकेशन। फिर है टेक्सोनोमी कैटेगरी। क्लासिफिकेशन क्या है? सिंगल स्टेप प्रोसेस है जो इन्वॉल्व करता है हायरार्की ऑफ स्टेप्स होते हैं, जिसमें ईच स्टेप जो रिप्रेजेंट करता है रैंक और कैटेगरी को रिप्रेजेंट करता है। कैटेगरी जो है ओवरऑल टेक्सोनॉमिक अरेंजमेंट होता है, जिसको बोलते हैं taxonomic category. All categories constitute taxonomy hierarchy. Single step process नहीं है, इसमें कई स्टेप्स होते हैं और स्टेप रिप्रेजेंट करते हैं रैंक और कैटेगरी। रैंक और कैटेगरी। तो रैंक और कैटेगरी पार्ट है ओवरऑल टेक्सोनॉमिक अरेंजमेंट के, और it is called taxonomy category. Taxonomic category. और ऑल कैटेगरीज टुगेदर जो है कंस्टिट्यूट करती हैं टेक्सोनॉमिक हायरार्की। टेक्सोनॉमिक hierarchy. Each category refer to as unit of classification. Each category क्या रेफर करती है? यूनिट रेफर करती है क्लासिफिकेशन की, और रैंक रेफर करती है जो कि कॉमनली उसको टैक्सॉन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Taxon. Taxon unit of classification. Each category represent a unit of classification जो रिप्रेजेंट करती है रैंक, उसको बोलते हैं taxon. Each unit, each unit और rank is known as taxon. Okay, फिर ये ऑल जितनी कैटेगरी इकट्ठी होके बना टैक्सोनॉमिक हायरार्की। तो टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज जो हायरार्की होती हैं, एक एग्जांपल से हम बना सकते हैं। जैसे इंसेक्ट है, वो ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म है जो कॉमन फीचर्स हैं, जैसे तीन पेयर वाले, तीन पैर वाले, ये जॉइंटेड लेग्स वाले इंसेक्ट हैं, वो अलग है। इसका मतलब जो इंसेक्ट हैं वो रिकॉग्नाइज किए गए हैं, कॉन्क्रीट ऑब्जेक्ट्स हैं जो कि क्लासीफाई किए जाते हैं और एक रैंक और कैटेगरी देगी। तो इस तरह के ऑर्गेनिज्म को अलग कैटेगरी में डाल दिया गया। तो कैटेगरी को रैंक भी बोलते हैं और ईच रैंक को टैक्सॉन बोलते हैं, जो रिप्रेजेंट करता है unit of classification. Each unit, इसको क्या बोलेंगे हम? Unit of classification. Each unit is known as unit of classification. These जो टैक्सोनॉमिक ग्रुप्स और कैटेगरीज हैं, इनके डिस्ट्रिक्ट बायोलॉजिकल एंटिटीज होती हैं, ठीक है, अलग-अलग उनका बायोलॉजिकली वो अलग होती हैं, मॉर्फोलॉजिकली अलग, मियरली मॉर्फोलॉजिकली नहीं, बायोलॉजिकली भी अलग होती हैं, मतलब इंटरनली और एक्सटर्नली अलग-अलग फीचर्स होते हैं ग्रुप्स के। तो टैक्सोनॉमिकली स्टडीज़ जो हैं ऑल नॉन ऑर्गेनिज्म की, उसने ये हमें, हमें ज़रूरत महसूस हुई कि कॉमन कैटेगरीज बनाएँ हम। नॉन ऑर्गेनिज्म का जब हम देखते हैं तो कॉमन कैटेगरीज बनाए। कैटेगरीज हमने बताई थी कैसे, किंगडम, फाइलम और division for plants, class, order, family, genus, species. तो all organism including those in plants and animals kingdom है, स्पीशीज भी होते हैं एज अ लोएस्ट कैटेगरी। तो हमने इसको आगे और किन कैटेगरीज में डिवाइड करना है, किंगडम, फाइलम या उसको डिवीजन समझ लो, फाइलम और division, class, order, family, genus and species, है ना, अलग-अलग स्पीशीज होते हैं। तो उसमें टैक्सोनॉमिकल स्टडी ने डेवलपमेंट की कॉमन कैटेगरीज, ये कॉमन कैटेगरीज है।
क्लियर? तो इस तरह से इसको हमने टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज बनाई। तो organism in various, the basic requirement क्या थी? नॉलेज था करेक्टर्स का, इंडिविजुअल का और ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म का। इसने हेल्प किया क्या सिमिलरिटी है और डिसिमिलरिटी इंडिविजुअल्स में। तो सबको अलग-अलग कैटेगरीज में बांटा गया और उससे क्या फ़ायदा हुआ, नॉलेज हुई करेक्टर्स की और ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिजम्स की, और सिमिलरिटी और डिसिमिलरिटी की। तो अब इस जो भी करेक्टरिस्टिक हैं इसको हम और डिटेल में पढ़ेंगे। स्पीशीज़, जीनस, फैमिली, जितने करेक्टर्स हैं कैसे डिवाइड किए गए उनको टेबुलर फॉर्म में, इसको हम आगे वाले चैप्टर में। आज हमने क्या-क्या पढ़ा है? आज हमने पढ़ा है, पहले हमने बेसिक इंट्रोडक्शन पढ़ा है यूनिट वन का, clear, diversity in the living world, जिसके अंदर चार चैप्टर आते हैं, living world, biological classification, plant kingdom, animal kingdom. ठीक है, इस हमने साइंटिस्ट अर्नस्ट मेयर के बारे में पढ़ा। फिर हमने फर्स्ट चैप्टर शुरू किया लिविंग वर्ल्ड, लिविंग क्या होता है, फिर क्या डिफ्रेंशिएशन है रिप्रोडक्शन, मेटाबॉलिज्म, ग्रोथ में, सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन में, फिर डाइवर्सिटी क्या होती है लिविंग वर्ल्ड की, कैसे क्लासिफिकेशन हुई और टैक्सोनॉमिक कैटेगरीज क्या होती हैं। तो कल हम पढ़ेंगे टैक्सोनॉमिक, अ, कैटेगरीज को वन बाय वन लेंगे और अच्छे से इसको समझेंगे। It's an interesting chapter and I hope you all are understanding it well और आपको बहुत अच्छे से समझ आ रहा है। तो kindly like, share and subscribe and comment. Okay, thank you.